आज का जो क्लास है वो दो इम्पॉर्टेंट टर्म के बारे में है। एक है contribution margin और दूसरा है contribution margin ratio. तो contribution margin से ये मुराद है sales minus variable cost is called contribution margin. जब हम सेल्स से वेरिएबल कॉस्ट माइनस करते हैं तो बकाया अमाउंट को कहते हैं contribution margin या or if only variable cost are deducted from the sale, जब सिर्फ वेरिएबल कॉस्ट हम माइनस करते हैं सेल से, the remaining amount is called contribution margin. तो बकाया जो अमाउंट रहता है, पैसे रहते हैं, तो इसको कहते हैं contribution margin. हाँ, यानी जो फार्मूला है contribution margin is equal to sales minus variable cost, ये अमाउंट में होता है, ये रुपीज़ में होता है या डॉलर में होता है। फॉर एग्जांपल परसेंटेज में ये नहीं होता, ये रेशो में नहीं होता, ये अमाउंट में होता है। फॉर एग्जांपल हमारे पास जो सेल है वो फिफ्टी थाउजेंड है, यानी फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ है, और जो वेरिएबल कॉस्ट है वो फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ है। तो पचास हज़ार माइनस चालीस हज़ार कितना बनता है, रुपीज़ टेन थाउजेंड। तो दस हज़ार रुपये क्या है, ये contribution margin है। जब हम सेल से वेरिएबल कॉस्ट माइनस करते हैं तो जो बकाया अमाउंट रहता है इस अमाउंट को कहते हैं contribution margin. ये तो क्लियर हो गया, ये तो अमाउंट में होता है। इसके बाद है contribution margin ratio. ये अमाउंट में नहीं होता, ये या तो रेशो में यानी इशारे में या होता है contribution margin या परसेंटेज में होता है। Contribution margin ratio ये तो इशारे में होता है और या परसेंटेज में होता है। तो देखिए इसका क्या मतलब है, दी रेशो, वो रेशो विच शोज, जो शो, ये शो करता है that how much fixed cost and profit included in a single rupees और डॉलर ऑफ सेल। इसका मतलब ये है कि जब हम एक रुपीज़ सेल करते हैं या एक डॉलर सेल करते हैं तो इस सेल में से यानी प्रॉफिट का पोर्शन भी होता है, वेरिएबल कॉस्ट का पोर्शन भी होता है और फिक्स्ड कॉस्ट पोर्शन भी होता है। ये तीन पोर्शन होते हैं, प्रॉफिट, वेरिएबल कॉस्ट पोर्शन और फिक्स कॉस्ट पोर्शन, यानी एक रुपी सेल में या एक डॉलर सेल में। ये पॉइंट यानी नोट कर ले। जब हम फर्ज करते हैं कि जब हम एक डॉलर या एक रुपी हम सेल करते हैं तो इसमें से प्रॉफिट का पोर्शन होता है, variable portion, variable cost portion होता है और फिक्स कॉस्ट पोर्शन होता है। ये यानी नोट कर ले। अब क्या कहते हैं, दी रेशो, ये रेशो विच शो, जो शो करता है that how much fix cost and profit included in a single rupee और डॉलर ऑफ सेल। जब हम एक डॉलर सेल करते हैं, एक रुपी सेल करते हैं, तो इस एक रुपी में, इस एक डॉलर में फिक्स कॉस्ट और प्रॉफिट का अमाउंट कितना है, रेशो कितनी है, फिक्स कॉस्ट और प्रॉफिट दोनों कितने अमाउंट में है, तो इस रेशो को, इस अमाउंट को कहते हैं contribution margin ratio. जब हम एक डॉलर सेल करते हैं, इस एक डॉलर में से हमारे पास फिक्स कॉस्ट और प्रॉफिट दोनों का अमाउंट कितना है, दोनों के अमाउंट को कहते हैं contribution margin ratio. या तो ये इशारिया में होता है और या ये परसेंटेज में होता है। तो देखें CM ratio, contribution margin ratio, ये जो फार्मूला है वन माइनस वेरिएबल कॉस्ट बटा हुआ sale, one minus variable cost divided by sale, ये फार्मूला है। तो हम फर्ज करते हैं कि एक ये कांस्टेंट है, वन माइनस ये वेरिएबल जो कॉस्ट है वो थ्री यानी थाउजेंड है और जो सेल है वो टेन थाउजेंड है, तो इससे माइनस करते हैं तीन हज़ार को दस हज़ार पे तकसीम करते हैं तो ये आता है ज़ीरो इशारिया तीन ज़ीरो, यानी एक माइनस ज़ीरो इशारिया तीन ज़ीरो, इससे आता है ज़ीरो इशारिया सात ज़ीरो या ज़ीरो इशारिया सात इस तरह। या इसको जब हम परसेंटेज में कन्वर्ट करते हैं इसको सेवेंटी परसेंट भी हम कह सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि जब हम एक रुपी या एक डॉलर सेल करते हैं तो एक रुपी या एक डॉलर सेल में प्रॉफिट और जो फिक्स कॉस्ट है इन दोनों का पोर्शन कितना है, ये सेवेंटी है, पॉइंट सेवेंटी और सेवेंटी परसेंट। जब हम एक डॉलर सेल करते हैं इस एक में से एक डॉलर में से प्रॉफिट और फिक्स कॉस्ट का जो पोर्शन है, जो हिस्सा है, जो रेशो है, वो इशारिया सात जीरो है। इसका ये मतलब है या सत्तर परसेंट है। Contribution margin का एक और फार्मूला है sales minus variable cost divided by sale. तो दस हज़ार माइनस तीन हज़ार बटा हुआ दस, यानी ये अमाउंट है। तो सात हज़ार बटा हुआ दस हज़ार, इससे यानी ये बिल्कुल आता है इशारिया ज़ीरो इशारिया सात ज़ीरो या सेवेंटी परसेंट। यानी ये फार्मूला भी है वन माइनस वेरिएबल कॉस्ट बटा हुआ सेल या सेल्स माइनस वेरिएबल कॉस्ट बटा हुआ सेल, तो ये दोनों फार्मूला है। तो contribution margin ratio का क्या मतलब है, एक डॉलर सेल में या एक रुपी सेल में फिक्स कॉस्ट और प्रॉफिट का जो पोर्शन होता है इस पोर्शन को, इस हिस्से को कहते हैं contribution margin ratio. और contribution margin इसका क्या मतलब है, यानी जब हम सेल से वेरिएबल कॉस्ट माइनस करते हैं टोटल, तो इस बकाया को कहते हैं contribution margin.